हेलो गाइस वेलकम टू माँ चनल रीड एंसी यार्टी फिजिक्स विशिवम और इस वीडियो में हम बात करेंगे चैप्टर नमबर थ्री करेंट इलेक्सिटी के टॉपिक मोबिलिटी के बारे में तो मोबिलिटी वर्ड आया है मोबाइल से मोबाल मतला मुवमेंट से तो मोबिलिटी होगा इसको हम अभी डिफाइन करेंगे इन टम्स ओफ ट्रिफ फेलोसिटी तो देखते हैं सबसे पहले मोबिलिटी के बारे में क्या गेवन है एज वी हव सीन कंडुक्टिविटी अराइस फ्रम मोबाल चार के लिए तो जैसे हम जानता है कंडुक्टिविटी और आयोनाईस कैस ते हाउन और ऑर निज में ऑल जाये में जचार करना आयोंजान सब्सक्रांश जचे निए मथा वanka क्या है ओक्या कोम्नुद evaporate ऑनज हो लिए खेलalter सु men बोत पॉसिटिव और नेगीटिया जैसे कि अगर मैं अ-c-L solution के बात करूं तो अने प्लस में प्लस ऑजेटिव आउन और सी एल नेगेटिव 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 आँन हो जायेंगे यह चार्ज के रेचंगे उक्ते बाद देखते हैं An important quantity is the mobility mu defined as the magnitude of the drift velocity per unit electric field. Mobility को कैसे define करेंगे हम, mu उसका symbol है, तो mobility is drift velocity per unit electric field. कहने का मतलब, अगर unit electric field है, तो कितनी drift velocity है, जो भी मारा charge करें जैसे की electron की अगर मैं बात करूँ, तो अगर मैंने one unit electric field apply करी, तो इस electron की drift velocity क्या है, कितनी velocity है, कितनी यह drift कर रहा है, किस speed से drift कर रहा है, उसी को हम क्या बोलेंगे mobility, ठेक है, तो mobility क्या है, क्या drift velocity है, कितनी velocity है, कितनी speed से वो, कितनी velocity से drift कर रहा है, electric field apply करने में, ठेक है, कितनी speed है basically, तो यह हमारा mobility, कितना mobile है वो, ठेक है, ज़्यादा मोईल होगा तो ज़्यादा drift velocity होगी per unit electric field में तो I hope यह समझ में आपको पर mobility क्या है ऐसा unit of mobility is meter square per volt second तो देखो बहुत easy है define भी करना इसको इसकी unit को देखना electric field की unit क्या होती है electric field की unit is volt per meter volt per meter नीचे meter उपर velocity की meter per second तो देखो meter square volt second आ रहा है इसकी unit okay and is 10 to the power 4 of the mobility in practical unit तो practical unit कितनी है यह centimeter square per volt second में हो जाएगा क्योंकि moment बहुत कम होगा इसलिए practical unit की centimeter square per second है अब आप convert कर सकते हैं meter square होगा centimeter में convert करेंगा 10 की पावर 2 ओक और square है 10 की पावर 4 तो meter square per volt second इसकर 10 की पावर 4 centimeter square volt second तो यह यूज़ करते हैं centimeter square volt second इस इस प्रैक्टिकल उनिट okay mobility is positive हम इसा क्या रहेगी positive लेंगे हैं okay and इसको देखो okay drift velocity अब drift velocity का formula हमने पीछे देखार डराइव किया था ठीक है तो पीछे previous वीडियो देखना तो इसमें आपको इस प्रैक्ट्री लेक्ट्रों का चार्ड का चार्ड okay Tau is the relaxation time average time interval between successive collision यह हमने detail ना बाज़ किती प्रिविए वीडियो में okay electric field this is the electric field applied and m is the mass of the electron okay this is the formula of drift velocity और देखो mobility का formula किया है VD upon E so we'll divide this by E so what we'll get the drift velocity sorry mobility of the charge काडिया so the electron is E tau by M so mobility का formula किया आगिया E tau by M and देखो इसमें यानि कि E to क्या हो गया constant है charge of electron mass of electron is also constant tau tau किस पर डिपन करता है tau देखा था हमने जैसे की अभी आगे देखेंगे भी temperature पर depend करेगा ठीक है temperature पढ़ने पर relaxation time क्या हो जाता है relaxation time temperature पढ़ने पर decrease हो जाता है okay तो इसको भी हम detail में बात करें जब resistance का बात करेंगे on terms of temperature ठीक है तो mobility का ये formula हो गया ठीक है एक और बात देखो इसमें conductivity अगर कैसे डेपेंड करेगा जब हम निकालेंगे इसको conductivity तो conductivity अब फॉर्मला जब आ जाएगा तो mobility की टांस में n, mu, e इस तरह से बुच आ जाएगा तो conductivity होगी conductivity किस पर डेपेंड करेगी mobility पर डेपेंड करेगी तो ऐसा हो सकता है कि number of charge carriers कम हो ठीक है लेकिन की mobility ज़्यादा हो मतलब उनकी drift velocity ज़्यादा हो तो conductivity ज़्यादा हो ठीक है और ऐसा भी हो सकता है कि number of charge carriers कम हो ठीक है number of charge carriers कम हो और mobility ज़्यादा हो ठीक है तब भी क्या होगा conductivity जादा होगी और number of charge के रज़ जादा होगे तब भी conductivity जादा होगी I hope मैंने आपको ये point clear किया होगा फिर भी आपको किसी point में कोई confusion है या कोई मेरी mistake होगी explanation में तो please comment section में बताना लाइक करना इस वीडियो को ताकि मेरे channel grow कर सके और मैं आगे वीडियो बना सकूँ ठीक है और next वीडियो में हम बात करेंगे limitation of ohms law तो अगर आपको वीडियो को notification चाहिए तो bell icon को click करना thanks for watching